नमस्कार आप देख रहे हैं एबी स्टार न्यूज मैं हूँ आपके साथ कोमल गंगवार रुकरते आज की खबरों की तरफ बलबगड में बीएसपी कारिकरता सम्मेलन के दौरान खूनी संगर्ष में एक व्यक्ति घायल हो गया जिसके बाद उसने पुलिस थाने में शिकायत दर्ज कराई है बलबगड में बीएसपी कारिकरता सम्मेलन के दौरान हुए खूनी संगर्ष में घायल हुए व्यक्ति ने थाने में शिकायत दर्ज कराई है पीडित ने थाने में कई लोगों के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई है पीड़ितने आरोप लगाते हुए बताया कि उन पर हमला बीएसपी उमीदवार सुरेंदर वशिष्ट ने कराया था आपको बता दी कि हर्याना के प्रितला विदान सभा छेतर से सुरेंदर वशिष्ट का नाम घोशित किये जाने के बाद बहुजन समाज पार्टी के कारेकरताओं में असंतोष व्याप्त हो गया है पार्टी मा सचप सतीश मिश्र की उपस्तिती में कारेकरताओं के बीच जम कर लाटी और डंडे चले परदशन कर रहे थे आप आप लोगों तो वही वर्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप में रजट पदक जीतने वाले अमित पंगाल अपने पैत्रिक गाउं माइना पहुंचे वर्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप में इतिहास रचने वाले यूवा बॉक्सर और एशियन चैंपियन अमित पंगाल अपने पैत्रिक गाउं माइना पहुंचे यहां पहुंचकर उन्होंने गाउं के मंदिर में पूजा अर्चना की इस दौरान ग्रामीनों ने आमित का स्वागत किया आपको बता दे की रूस में हुई वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप में आमित पंगाल ने रजट पदक हासिल किया था और हम अपनी तरफ से पूरी कोईसिस करेंगे जिस सिलिवर को टोकी ओलम्पिक्स में गोल्ड के रूपने कोई बात नहीं हमारे को जो हना है उमीद तो काफी दी लेकिन इसका वेट नया होने की बज़े है थोड़ी चूग रहेगी और हमें उमीद है कि ये जूप जो हना है हम पूरी कर लेगा तो कितने क्तियारी इसने कर अपिक रखी दिया जिए तो इसी तियास को मैं ओलम्पिक मेडल के रास्ते में पड़ाओ कहता हूं अगे संबलनेगा मोका मेलेगा में और मिशन ओलम्पिक है जी दोज़ार बीस ओलम्पिक मैडल देश को जिसके लिए जैसे बॉक्सिंग में इस मैडल का इतियास हुआ बॉक्सिंग में उस मैडल का भी इतियास हो अब तक मेरी को बिजिंदर प्रोंस तक पोचे हैं तो हम ये तातें भी उसी पड़ाओ को और शफर को आगे पोचा है प्यास की बढ़ती कीमतों ने देश की जनता को रूला दिया है आपको बता दें इसको लेकर देश भर की ग्रेणियों का कहना है कि प्यास की बढ़ती कीमतों की वजह से किचिन के दाम उपर बढ़ते जा रहे हैं अब उन्हें प्यास के बिना ही काम चलाना पड़ेगा प्यास के बढ़ती कीमतों ने देश भर में कोरा मचाया हुआ है दिनों दिन बढ़ते प्यास के दामों से आम जनता काफी परिशान है प्याज के बढ़ते दामों को लेकर जब लोगों से बात की गई तो ग्रणियों का कहना था कि प्याज के दाम Państwo के बजचत से उपर है और वे प्याज के बिना ही काम चला लेंगी वहीं आर्तियों का कहना है कि महरास्ट और मद्यप्रदेश में बारिश और बाड की वज़े से कुछ दिन भाव बड़े हैं लेकिन नवरात्रों में नीचे आ सकते हैं कई ग्रहाकों का कहना है कि ये सब मौझूदा सरकार की देन है जिसका खाम्याजा सरकार को भुगतना पड़ेगा तो वहीं सिरोई जिले में आबू रोड पर 28 सितंबर को उपराष्ट पती का दौरा होने वाला है जिसको लेकर प्रदेश में उपकंड अधिकारी रविंद्र गोसामी के अध्यक्षता में नगर सुधार का रियाले में बैठक कायो जन किया गया आपको बता दे कि प्रस्तावित दौरे को लेकर प्रशासन अलर्ट मोड पर नजर आ रहा है तो इसी के चलते प्रशासन अधिकारी की बैठक की गई जहां वे बिन वैवस्ताओं को लेकर बैठक में विचारवे मर्श किया वहीं PWD तहसीलदार नगरपाली का अधिशासी अधिकारी समस्ता अधिकारियों को उपखंड अधिकारी ने निर्देश देते हुए सड़क और हवाई पट्टी की साफ सफाई और अन्य समस्या को लेकर दिशा निर्देश दिये वहीं इस बैठक में डॉक्टर रविंद्र गोस्वामी उपखंड अधिकारी अधिशासी अधिकारी आबुरोड डीएसपी प्रवीन कुमार सेन सदर थाना अधिकारी शेहर थाना अधिकारी आधी इस बैठक में मौजूद रहे तो वहीं राजिस्तान के चीपबड़ोद में महिला बाल विकास विभाग की तरफ से पोशन महा के तहत पोशन रैली का आयोजन किया गया जिसमें अंगनबाडी कारे करता सहाई का समेत राज के विद्याले की बालिकाओं ने भाग लिया आपको बता दें की रैली का शुभारम SDM राम अफ्तार बर्नाला, बीडियो महिश गर्ग और महिलाबाल विकास अधिकारी प्रेम चंद मीना ने पंचायत समिती परिसर से किया पोशन रैली कस्बे के कई मार्गों से होती हुई आरेवाटी का बस स्टेंड पहुँची जहां पोशन मेले का आयोजन किया गया आंगनबाडी कारिकर्ताओं ने रंगोली बनाई जिसमें गर्ववती महिलाओं की गोद भराई और छे माहा के पच्चों का अनप्राशन किया गया वहीं कई तरह कि आहर प्रदर्शनी भी लगाई गई कारिकर्म में संबंदित थानादीकारी विजेंद्र सिंग जादौन और अन्यकर्मी को समेथ तांगनबाडी कारिकर्ता और आशा सयोगनिया मौजूद रही रैली मार्क में यातायात विवस्ता को लेकर जबान भी मौजूद रहे उदर राजिसान के जालोर में भी पोशन माहा के तहत मेले का आयोजन किया गया व्यरजन प्रदरशनी और महिलाओं को पोशन आहरत वितरन किया वैं इस पोशन अभ्यान के तहत जीवन में उचिद भोजन करना और साफ शुद पानी पीने की जानकारी दी गए साथ ही खाद्य पदार्थों द्वारा मिलने वाले पोशन तत्वों जैसे कार्वो हाइडरेट, प्रोटीन, विटामिन के साथ उनकी कमी और बचाओ के बारे में भी जानकारी दी गई फिलाल के लिए इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रही एबी स्टार न्यूस के साथ तब तक के लिए नमस्कार